आप देख रहे हैं सरोज दर्पन नियूज मैं हूँ नदीम सरवर वरिष्ट चीप बेवरो बेतिया अभी मैं मौझूद हूँ बेतिया के छावनी चौक पे और आप नदारा देख सकते हैं लोगों की भीड है और यहां केमरा मैं जो है मैं उनको कहूंगा यहां देखाने के लिए भी तुट्रण ओंईदारी बथी और देखिए कि यह सरकार में बुरी मिस्ट्री के कैसी लब परवाही है यह अब ऑदारी बनती है और जो साहिप की झीजिमधारी बनती है कि देखिए ट्रॉक आया और ट्रॉक में फ Sat 남 act है किस्ट तरीके से ओसर और बाल-बाल बच डेखिया कितना खत्रा है कि log का जानुगा रोगों से कैसे बिजलि गिरी है T sotto के ऊपर और पूरे ट्रॉक के अंदर करेंट फेल चुका है और मैं यह सामने देख रहा हूँ कि यह परशासन की लह परवाई है कैसी कोई बड़ा हादसा हो सकता है पर शासन ने अगर जल्दी इस पे एक्षन नहीं लिया यहां पे लोग है मैं इसे पुझने के कोशिश करूँगा कि कैसे ही हुआ है एक बैग बिली कैसे ट्रॉक पे गिर गए बताइए आपका क्या ना में जब्रकाश याद हुआ हुआ है ट्रॉक में लड़कर ग कौन है ट्रॉक के ड्राइवर साहिब कर देखिए मैं देखा रहा हूं कि एक तरह की लापरवाई है बिजली मिस्तिरी और यहां अब इस डियों साहिब की जिम्हादारी बनती है यहां ट्रॉक ड्राइवर भी हमारे पास देखिए ट्रॉक किसमने इधर आप लोग पीछा आप लोग पीछा कि अच्या रास्ते साहब आ रहे थे तो रास्ते साहरे इसमें करेंट है क्या करेंट है तो कैसे फस गया थोड़ा था फूर बढ़ा वह से पोले पोली गिर गया बिजली मिस्तिरी की जिम्हादारी बनती है और यह इन लोगों कि लिए परवाई है लपर तो देखिए मैं बता रहा हूं और परशासन से मैं आगरा करूँगा कि अगर हमारी आवाज अगर आप तक पहुंच रहे हैं यहां के जैई साहब हैं जो साहब है यह खत्रा एक बना हुआ है लाहित तश्वीर में आपको दिखा रहा हूं सरोष दरपन न्यूस के माधियम से किस तरीके से लोग यहां जमा हुए है और यह खत्रा बना हुआ है तो इसलिए मैं जिलापर शासन के तमाम पदादिकारियों से मैं आगरा करूँगा गुजारिश करूँगा कि यहां एक खत्रा बना हुआ है पुरे ट्रॉक के अंदर करेंट है और लोगों को इधर समझ समझ जाए भाईि आप लोगों किसे काम कर रहा है किसे कई किस तरीके से मतलब ऐकाहा हुआ हादसा हुआ है बज गया है की गाड़ी में कहीं आग भी लग जाए या किसी को करेंट भी लग जाए अगर हमारी आवाज सरोज दरपन के माधियम से अगर जेई साब के पास पहुंच रही है अगर पहुंच रही है तो मैं उनसे कहूंगा कि फॉरण घटना अस्तल पर आया और इनको बनवाने की कोशिश क करें वरना बड़ा हाथसा हो सकता है कई लोग करेंट के जिद में आ सकते हैं और फस सकते हैं जिससे बड़ा हाथसा हो सकता है मैं फिर केमरामाइन को कहूंगा कि मैं दखाए किस तरीके से ट्रक के ऊपर पूरा जो पॉल है वो गिर चुका है और पॉल गिरने के वज़े से तार ट्रॉक के अंदर सटा है जिसके वजह से पुरे ट्रॉक के अंदर बिजली है और किसी तरीके से ट्रॉक के ड्राइबर ने कुद कराओ अपनी जान बचाइए तो ये बड़ी लापरवाई है परशासन की सरकार कहती एक कि हर जगा हम हर चेतर में बहतर काम कर रहे हैं आप अगर बहतर काम करते तो यह नजारा देखने को नहीं मिलता ट्रॉक ड्राइबर की जान भी जा सकती है और यहां जितने लोग खड़े हैं किसी की भी जान जा सकती है जिस तरीके से महौल पैदा हुआ है इसलिए मैं डीम सा वरिष्ट बेरोचिप बेतिया बंगी बंगी